Welcome to Sanjeev Kapoor kitchen. आप सबका मेरे किचन में बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आपको लेकर चल रहा हूं सिंध प्रदेश। <laughs> जी हाँ, सिंधी कुछ रेसिपीज आपके लिए। तो चलिए sindhi kadhi आपके लिए शुरुआत करते हैं आज के स्पेशल एपिसोड में। तो इसे बनाने के लिए भाई देखिए बहुत सिंपल सी रेसिपी है। अब जैसे पंजाबी कढ़ी में तो दही जो है वो लेनी पड़ती है और दही को आप लेकर, भाई दही थोड़ी खट्टी भी होनी चाहिए, बटर मिल्क थोड़ा खट्टा होना चाहिए। sindhi kadhi में ऐसा कुछ कंफ्यूजन नहीं है। और उसके साथ साथ ये मेरे पास ड्रम स्टिक्स हैं। अब ड्रम स्टिक्स कुछ लोग पसंद करते हैं, कुछ लोग नहीं। तो चलिए ये काट ली। आलू तो सब लोग पसंद करते हैं, तो आलू जो है वो भी इसके अंदर डालेंगे हम। अब आलू के बड़े पीसेस। अब देखिए sindhi kadhi में जो बेसन है वो थोड़ा डालते हैं हम, और बेसन लेकर इसे पकाना पड़ता है। लेकिन उससे पहले ये जो मैंने तेल लिया है इसमें कुछ चीज़ें मुझे डालनी है। अब इसमें हींग और ये इसमें राई और उसके साथ साथ ये ज़रूरी चीज़ है, ये है मेथी, मेथी दाना, ये बहुत ज़रूरी। और उसके साथ साथ जीरा, जीरा भी बढ़िया टेस्ट देता है इसके अंदर। और उसके साथ साथ इसमें कुछ करी पत्ते। अब देखिए इसमें मैंने जो कुछ चीज़ें डाली हैं वो इसलिए ताकि sindhi kadhi जो है उसका सोल भी रहे, लेकिन थोड़ी सी और वो बढ़िया हो जाए। जी हाँ, ये जो है इसके साथ साथ अब इसमें बेसन, ये लीजिए। जी हाँ, बेसन, सिंधी में बेसन को बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं होता। तो ये ले लिया इसके अंदर और बेसन डालकर इसे हमने पकाना है। तो ये जो बेसन है इसको अच्छी तरह से पकना चाहिए। और कुछ लोग क्या करते हैं, जो बेसन है उसको अलग भून लेते हैं, कुछ लोग इसी तरह से इसी में। अब देखिए आजकल जो समय है ना सबके पास में वो कम होता है, तो जितना काम फटाफट हो जाए उतना अच्छा। खैर चलिए, आप कहते हैं तो कुछ मैं आपको थोड़ा सा कुछ अलग करके बता देता हूँ। जैसे सब्जियाँ हैं, अगर आप उसको अलग से सौते करके डालना चाहें तो डाल सकते हैं। भून लिया इसे हमने अच्छी तरह से और अब जो है इसके अंदर थोड़ा ये लीजिए, इससे पहले कि जो बेसन है ये कुछ जले या कुछ ऐसा हो, ऐसा स्कोप ही नहीं रखना। और ये देखिए इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं ताकि इसमें लम्ब्स भी ना पड़ें। अब मैं जैसे आपको बता रहा था कि ये जो सब्जियां हैं, जैसे ये भिंडी वगैरह है, ये आप ले सकते हैं और भिंडी को थोड़ा सौते करके डाल सकते हैं। ये भिंडी साफ करके ये, और इसके साथ साथ ये जो गवार की फलियां हैं, ये दोनों आप सौते करके इसके अंदर डाल सकते हैं। खैर ये जो है इसके अंदर पानी, अब जो भाई कड़ी करी जो है अच्छी तरह से कड़ने के बाद में ये बनती है कड़ी, लेकिन उससे पहले इसके अंदर भाई ज़रा खट्टी चीज़ें कुछ तो डालनी पड़ेंगी ना। और वो चीज़ में क्या है मेरे पास, ये लीजिए टमाटर, ग्रेट किया हुआ टमाटर ये इसके अंदर, और इसको भी अच्छी तरह से पकने देना है हमने। ये जो कड़ी है ये कड़ी जैसी दिख नहीं रही है, वो क्यों? क्योंकि इसमें भाई देखिए हल्दी नहीं पड़ी है। अब हल्दी नहीं पड़ेगी तो कड़ी वैसी दिखेगी नहीं, लाल मिर्च नहीं पड़ेगी तब भी कड़ी नहीं दिखेगी। तो इसके अंदर हल्दी और लाल मिर्च पाउडर और उसके साथ साथ नमक ये डाल दिया, और फिर ये लीजिए अब इसको पकने देते हैं। और ये जो ड्रम स्टिक हैं ये भी इसके अंदर, आलू जो हैं ये भी इसके अंदर। अच्छा, आप इसके अंदर अदरक जो है वो आप पीस के डाल सकते हैं, नहीं तो ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, और ये बड़ा अच्छा टेस्ट आता है इसका। और इन सब चीज़ों को पानी के साथ अच्छी तरह से घोल दिया। ये जो सब्जियां हैं ये भी इसके अंदर आप चाहें तो अभी डाल सकते हैं, बाद में डाल सकते हैं। ये लीजिए, इसको मिक्स कर लेते हैं और इसको पकने देते हैं। अब इसके अंदर बारी आती है इमली का पल्प डालने की। भाई जो कड़ी है जब तक उसमें कुछ खटास ना हो तब तक मज़ा नहीं आएगा, और ये जो है खटास भी देता है और उसके साथ साथ इसका जो कलर है वो भी थोड़ा डार्क हो जाता है इसकी वजह से। तो ये इमली डालकर इसको मिक्स कर देते हैं और इसे कुछ देर तक और पकने देते हैं धीमी आंच पर ढक्कन लगाकर, ताकि ये जो कड़ी है ये पूरी तरह से तैयार हो जाए।
sindhi kadhi बनाने के लिए आपको चाहिए 4 छोटे चम्मच बेसन, 4 बड़े चम्मच तेल, 1 साइजन की फली, 2 मध्यम आलू, 1/4 छोटा चम्मच हींग, आधा छोटा चम्मच राई, 1/4 छोटा चम्मच मेथी दाना, आधा छोटा चम्मच जीरा, 8 या 10 कड़ी पत्ते, 8 या 10 भिंडी, 10 से 12 गुवार की फली, 2 मध्यम टमाटर कद्दूकस किए हुए, 1/4 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, 1 छोटा चम्मच कसा हुआ अदरक और 1 छोटा चम्मच इमली का गूदा। sindhi kadhi बनाने के लिए सबसे पहले एक गहरे नॉन स्टिक पैन में 2 बड़े चम्मच तेल गरम कर ले। साइजन की फली के 1.5 इंच के टुकड़े काट ले। आलू के बड़े क्यूब्स काट ले। पैन में डाले हींग, राई, मेथी दाना, जीरा और कड़ी पत्ते और महक आने तक भूने। अब डाले बेसन और महकने तक भूने। 1.5 कप पानी डाले और अच्छी तरह मिला ले। एक छोटे नॉन स्टिक पैन में 2 बड़े चम्मच तेल गरम कर ले। भिंडी और गुआर डालकर भूने। बेसन के मिश्रण में टमाटर डाले और अच्छी तरह मिला ले। अब डाले हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक डालकर मिलाएं। अब डाले साइजन की फली और आलू और पकने दे। फिर डाले अदरक, भिंडी और गुवार और अच्छी तरह मिलाएं। जब सब्जियां पक जाएं तब इमली का गूदा डालकर मिला ले। 1 या 2 मिनट तक पकने दे। उबले हुए चावल के साथ गर्मा-गर्म परोसे।